क्या आपने भी कभी zebra और ostrich की मज़ेदार रिलेशन के बारे में नहीं सुना है? चलिए जानते हैं। जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। zebra की आईसाइट बहुत ही कम होती है, जबकि ostrich सही से सुन नहीं सकता। तभी ये दोनों अक्सर साथ में पाए जाते हैं और एक दूसरे को आने वाले खतरे से वार्न।